नमस्कार मित्रों, हमारे पास एक कमेंट आया है, कोई सुमन करके हैं, माता जी हैं, बहन जी हैं, कौन है, जो भी हों। तो उन्होंने हमारे में कमेंट करके पूछा है कि गुरुजी रोटी बिना घी के या तेल के साथ सेकते हैं क्या? अच्छा, सेकते हैं, जो भी लिखा उन्होंने। तो इसमें ढंग से हमें समझ में नहीं आया, लेकिन फिर भी उनकी सुविधा के लिए एक वीडियो ज़रूर बना रहा हूँ मैं। तो अब मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को कि इसे घी में ज़्यादा अच्छा रहेगा या तेल में, इसके बारे में मैं मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि देखो ते, तेल और घी अलग अलग इसकी वो होती है प्रॉपर्टी, और इसको अलग अलग बीमारी के अनुसार या प्रकृति के अनुसार लेना उचित होता है। अब मैं बता दूँ तेल और घी में अंतर क्या है। तो इसके लिए जो आयुर्वेद शास्त्र है उसमें तो बहुत सारी बातें कही गई, संक्षेप में बता दूँ, आयुर्वेद में तेल को एसिडिटिक बताया है, एसिडिक बताया है, जिससे कि एसिड बढ़ता है, छाती में जलन होती है, और इसको भारी बताया गया है तेल को, और तेल की तासीर गर्म होती है। लेकिन एक विशेष बात बता दें, जिसे आँख के रोग हैं, आँख के रोग की समस्या के लिए कभी भी तेल का उपयोग ना करें, क्योंकि ना ने, ये आँखों के खराबी पहुंचाता है, आँखों को दिक्कत देता है। और एक इसमें अच्छाई है जो कि बात को नाश करता है, जिसका तेल वही खा सकते जो बहुत कमज़ोर है, चंचल है, चिड़चिड़ेपन में है, तो वो तेल खा सकते हैं। और रक्त पित्त को दूषित करता है, रक्त को भी दूषित करेगा, पित्त को भी दूषित करेगा, ये, ये समस्या देने वाला होता है। लेकिन अब हम आते हैं घी में, तो घी की विशेषता क्या है? घी में बताया एकदम सुपाच्य होता है, ये बहुत ही डाइजेस्टेबल होता है, जिसका डाइजेशन प्रॉपर ना काम कर रहा हो, या फिर उसके कब्जियत हो, या फिर उसको बवासीर भी हो, या पेट साफ नहीं हो पाता हो, तो वो यदि घी से बना हुआ जो भी है, घी रोटी में घी लगा के, सब्जी में घी डाल के, या फिर सब्जी में छौंक लगा के, या किसी भी प्रकार से यदि इसको घी को लेते हैं तो बहुत अच्छा काम करेगा, सुपाच्य होता है। और शरीर के रंग, जैसे कि कुछ लोग क्या करते हैं कि ऊपर से क्रीम लगाते, दुनिया की क्रीम लगाया करते हैं, इससे ये हमारे गोरापन और ये या वो सुंदर बनने के लिए नाटक किया करते हैं। तो इनके लिए मैं बता दूं कि ये जो होते हैं ये सब बकवास होते हैं, ये अंदर से ये कुछ नहीं करते हैं, केवल मूर्ख बनाने का सिस्टम होता है। लेकिन यदि घी है तो घी में क्या होता है, ये अंदर से गोरापन, त्वचा एकदम चमकीली लाता है। और इसके घी के बने हुए जो भी भोजन हैं वे हल्के होते हैं और घी खाने से अंदर से सौंदर्य बढ़ता है, बाहर से नहीं, अंदर से। और जब अंदर से बढ़ता है तो वो टिकाऊ होता है, जो बाहर से लीप पोत के करते हैं तो वो सारा हमारा नाश करता है, स्क्रीन को ख़राब करने वाला होता है। और ये जो क्या होता है कि पित्त की कई एक वो कैटेगरी होती है, पांच होती है वैसे तो। इसमें भ्राजक पित्त होता है जो कि हमारे डाइजेशन को प्रॉपर रखने के काम आता है। तो इस घी को खाने से भ्राजक पित्त जो होता है वो बढ़ता है और हमारे सेहत के लिए अच्छा लाभ होता है। और ये लघु होता है और लघु होने से, और ये जैसे किसी भी व्यक्ति को गर्मी की समस्या है, गर्मी की तासीर है उस व्यक्ति के अंदर, तो तो जिस व्यक्ति को गर्मी बढ़ी हो तो गर्मी को दूर करने का सबसे आसान तरीका हो। जिस व्यक्ति को गर्मी की तासीर ज़्यादा हो, गर्मी से परेशान रहता हो कि हमें गर्मी बढ़ गई, गर्मी बढ़ गई, तो वो व्यक्ति यदि घी के बने हुए प्रोडक्ट खाएगा तो वो उसकी गर्मी की तासीर ख़त्म हो जाएगी और वो एकदम शांत हो जाएगा। और इसके बाद ये जो होता है गर्मी को दूर करने वाला होता है। और वायु रोग, जो बात रोग जो तेल में प्रॉपर्टी थी तो वो घी में भी है। तो बात रोग है वो दोनों में कॉमन है और दोनों शांत करते हैं, लेकिन तेल में उतनी वो बात नहीं होती है। फिर भी वो बाद में अभी इसका विस्तार करूँगा, पहले लिस्ट सुना दूँ। और ये बल बढ़ाने वाला होता है, शक्ति को बढ़ाता है, इससे बल ज़्यादा बढ़ता है तेल की अपेक्षा, तो ये है। अब मैं थोड़ी सी और इसमें कुछ बात करना चाहूँगा, जैसे कि तेल की बात जो आयुर्वेद में कही गई है तो वो केवल केवल घानी का तेल, माने सरसों ले जाओ, मशीन में डालो और डाल करके उससे तेल निकालो, तेल निकालने के बाद उसको यूज करो। और जो एक ये कचरा तेल आ रहा है, रिफाइंड तेल, डबल रिफाइंड तेल, तो इस रिफाइंड की बिल्कुल बात नहीं की गई। अब घी की बात आ रही है तो शहर में लोग, कुछ लोग तो डालडा को भी घी कह देते, लेकिन सच्चाई ये है कि घी का मतलब देसी घी, डालडा का कोई नाम ही नहीं है। अब कुछ लोग सोचते हैं कि ये बड़ा महंगा पड़ता है, लेकिन सेहत के लिए सारा महंगाई, सारी बातें सब बराबर होती है। सेहत के, सेहत से बढ़कर के कोई चीज़ महंगी नहीं, और बीमार पड़ कर के इलाज कराने से महंगा कुछ भी नहीं होता है, जिसमें समय और धन दोनों जाते, समय, शरीर और धन दोनों चले, तीनों जाते हैं। और अगर जो उसी बीमारी की इलाज का पैसा अगर जो हम पहले से अच्छे खान पान में लगा दें तो मैं बहुत अच्छा रहूँगा, मैं तो मेरा ये मानना है। तो इसलिए महंगे के चक्कर में मत पड़ो, सबसे महंगा जीवन है। जीवन को बचाने के लिए सारे काम किए जा सकते हैं। इलाज करा सकते हो तो इलाज के पहले सेहत को अच्छा रखने के लिए कुछ खर्चा भी कर सकते हो, क्योंकि शरीर से ही कमाते हो। अब इससे कुछ लोग कहते हैं, मैंने पूछा कि ये घी से यदि हम तड़का सब्जी में लगाएं तो क्या होता है, तो वो कहे कि इससे स्वाद नहीं आता है। हमारे मामा ही कह रहे थे स्वाद नहीं आता, क्योंकि सही बात है, उससे स्वाद। लेकिन होता क्या है कि देखिए, जीवन में स्वाद के लिए कोई कार्य नहीं करना चाहिए। जैसे कि बच्चे हैं छोटे छोटे स्वाद के लिए कुरकुरे खाते हैं, कहीं चिप्स खाते हैं, कहीं कुछ खाते, कहीं कुछ खाते, टॉफ़ी वगैरह। तो ये सब स्वाद के लिए, पेट के लिए नहीं है। लेकिन सच्चाई ये है कि जो चीज़ स्वाद के लिए होती है वो केवल हानि ही हानि करता है, जीवन को नरक बनाता है और वो नुकसान ही करने वाला है। तो स्वाद की दृष्टि से कभी भोजन नहीं करना चाहिए। भोजन केवल शरीर के पोषण के लिए और उसको मजबूत बनाने की ही दृष्टि से होना चाहिए, अन्यथा कुछ नहीं करना चाहिए। स्वाद के लिए कभी ना मरे, इसलिए स्वाद को बिल्कुल भी ध्यान ना दें। अब कुछ लोग कहेंगे कि ये घी से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, देखो एक तेल से बढ़ता है, क्योंकि तेल भारी, इसमें पहले ही बता दिया है भारी होता है, तो इसमें रक्त के मतलब कोलेस्ट्रॉल बढ़ाने का। और दूसरी बात, अगर जो तुम्हारा लीवर ख़राब हो गया है, लीवर ढंग से काम नहीं कर रहा, तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा। इस पर मैंने पहले वीडियो डाल रखी है कि लीवर ख़राब होने से ही कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, क्योंकि ढंग से डाइजेशन नहीं होता है और फिल्ट्रेशन नहीं होता, कुछ भी नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से समस्या आती है। तो इसलिए लीवर ख़राब है तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, तेल खाएंगे तो। घी से कभी भी कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ा है। <coughs> घी से तो कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल किया गया है, इसलिए कभी भी घी से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है। और ये किसी भी उम्र के व्यक्ति को दिया जा सकता है, एक दिन के बच्चे को भी दिया सक, जा सकता है और सौ साल के बूढ़े को भी दे सकते हैं, नुकसान कुछ भी नहीं। और इस प्रकार से आज मैंने जो उनका कमेंट आया था <clears throat> तो अपने हिसाब से देख लें क्या समस्या है, उसी हिसाब से चयन कर लें। इन्हीं शब्दों के साथ बात को विराम दे। नमस्कार, जय हिंद।